भारत सरकार Post office के माध्यम से आम जनता के लिए बचत के लिए बहुत सारी स्कीमें चलाती है। तो इस अगस्त 2023 से आपको Post office की किस स्कीम में कितना ब्याज मिलेगा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे पांच साल की स्कीम्स के बारे में। पांच साल की पहली स्कीम है मंथली इनकम स्कीम एमआईएस, जिसके अंदर एक बार पैसा जमा कराने के बाद में हर महीने आपको ब्याज मिलता है। इसके अंदर आपको सात पॉइंट चार परसेंट ब्याज मिलेगा। यदि आप सीनियर सिटीजन हैं तो आप एस सी एस एस में निवेश कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आठ पॉइंट दो परसेंट का ब्याज यहाँ पर हर तीन तीन महीने से मिल जाएगा। इसी प्रकार से यदि आप एनएससी के अंदर निवेश करते हैं तो सात पॉइंट सात परसेंट से आपको ब्याज मिलेगा और पैसा आपको पांच साल के बाद में पूरा ब्याज सहित मिल जाएगा। इसी प्रकार से पांच साल की एफडी यदि आप करवाते हैं तो सात पॉइंट पांच परसेंट आपको ब्याज यहाँ पर मिलने वाला है। एनएससी और पांच साल की टीडी दोनों के अंदर ही इनकम टैक्स के अंदर आपको छूट मिल जाती है। तीन साल की एफडी के बारे में यदि आप सोच रहे हैं तो सात परसेंट ब्याज आपको मिलेगा। इसी प्रकार से यदि आप दो साल की एफडी करवाते हैं तो भी आपको सात परसेंट ब्याज मिलेगा। यदि आप महिला हैं या महिला के नाम से पैसे जमा करवाना चाहते हैं तो दो साल की एफडी यहाँ पर एमएसएससी के नाम से होगी और इस स्कीम में आपको सात पॉइंट पांच परसेंट ब्याज मिल जाएगा। यदि आप एक साल की एफडी करवाना चाहते हैं तो छह पॉइंट नौ परसेंट का ब्याज यहाँ पर मिलेगा। एक साल से छोटी एफडी यहाँ पर नहीं करवाई जा सकती है। बचत खाते के अंदर आपको चार परसेंट ब्याज अभी भी सरकार के द्वारा दिया जाता है। आरडी यदि आप करवाना चाहते हैं तो पांच साल के लिए हर महीने पैसे आपको जमा करवाने होंगे और यहाँ पर छह पॉइंट पांच परसेंट के हिसाब से आपको ब्याज मिल जाएगा। सुकन्या समृद्धि खाता खुला हुआ है या खुलवाने जा रहे हैं तो इस जुलाई से लेकर सितंबर तक आपको आठ परसेंट ब्याज मिलेगा। इसी प्रकार से पीपीएफ के अंदर भी आप निवेश करते हैं तो जुलाई से सितंबर तक आपको सात पॉइंट एक परसेंट ब्याज मिलता रहेगा। केवीपी यानी किसान विकास पत्र के अंदर आप पैसा डालना चाहते हैं तो सात पॉइंट पांच परसेंट का ब्याज यहाँ पर मिलेगा। यही ब्याज दरें आपको अगस्त और सितंबर के अंदर मिलती रहेगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करें। नमस्कार।